नमस्कार दोस्तों, मैं पलाश आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो भैया अप्रैल का महीना चालू हो गया है और अप्रैल के महीने में आप लोगों को कुछ खरीदने होंगे स्टॉक, ठीक है। अगर आप चाहते हो भाई कुछ इन्वेस्ट करना है, इनकम आने वाली होगी ना, तो भाई तनख्वाह आएगी, इन्वेस्ट करना है तो आप चाहते हो तो इन्वेस्ट कर सकते हो। ऑलराइट, तो आज के वीडियो में वो मैं स्टॉक्स आप लोगों को बताऊंगा एंड पिछले वीडियो में अपन लोगों ने जो जो बात करी थी उन स्टॉक्स का भी एक बार रिव्यू कर लेंगे कि उन स्टॉक्स ने कैसे कैसे परफॉर्म किया है मार्च के महीने में, ठीक है। तो भैया बता दूं, मैंने पिछले वीडियो में डाली थी एक स्ट्रैटेजी और वो स्ट्रैटेजी की लिंक आ रही होगी ऊपर। आप लोग का अच्छा रिस्पॉन्स मिला है, आप लोगों को पसंद आया ये वीडियो, है ना, बात ये है। तो आप लोग चाहो तो आप चाहो तो वो वीडियो देख सकते हो अगर आपने नहीं देखा है तो। एंड वो स्ट्रैटेजी को यार लिटरली अप्लाई करना, दो परसेंट की आसान रिटर्न मिल जाएगी। कुछ लोगों ने मेरे को मैसेज करके बताया भी इंस्टाग्राम में, तो काफ़ी अच्छा लगा सुन के। ऑलराइट, तो मैंने आप लोगों को बताया वीडियो को मैं रखूँगा छोटा से छोटा, है ना, पाँच मिनट से ज़्यादा मैं इसको कोशिश करूँगा पाँच मिनट के अंदर ही ख़त्म कर दूँ, ठीक है। जो स्टॉक अपन लोगों ने मार्च में खरीदे थे उनकी बात अपन लोग कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोग को बता दूं एनटीपीसी के बारे में मैंने आप लोगों को बताया था पिछले वीडियो में, मार्च के वीडियो में, एंड स्टॉक ने दिया है रिटर्न माइनस थ्री परसेंट का। ऑलराइट, तो माइनस से घबराओ मत, ठीक है, होल्ड करके रखो, बहुत अच्छा रिटर्न आने वाला है, ठीक है। उसके बाद आते हैं आइनॉक्स लीजर और आइनॉक्स विंड में, इन लोगों ने one and minus one point five का रिटर्न दिया है, तो कि जो कि ऑलरेडी बुरा ही है जानते हैं, बट बट आप लोग क्विट कर दो इनको, ठीक है। अब छोटे मोटे लॉसेस को यार नहीं देखना अपन को, लॉस इसीलिए होते हैं ताकि अपन उनको कम कर पाए। आइनॉक्स विंड मैंने आप लोगों को बता दिया क्विट करने के लिए। आईटीसी पे चलते हैं। आईटीसी में अगर आप लोगों ने इन्वेस्ट किया था तो प्लस थ्री परसेंट का रिटर्न मिला है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। एंड और भी इसमें बाइंग आई है, तो वो सारी बातें अपन लोग देखने वाले हैं इसी वीडियो में। अगले स्टॉक पे चलते हैं जो कि सन फार्मा। सन फार्मा ने एक परसेंट का रिटर्न दिया है, प्लस में है, ठीक है, बुरा नहीं है, अच्छी बात है भाई, रिटर्न तो मिला है ना। टाटा स्टील, भाई टाटा स्टील की तो जितनी तारीफ करो कम है। मैंने आप लोगों को बताया था एट वन फाइव के लेवल पे और अभी चल रहा है एट सिक्सटी थ्री पर, ठीक है। छः परसेंट का बम्पर रिटर्न मिला है एक ही महीने में, बहुत अच्छी बात है, मज़ा आ गया। अगला जे एस डब्ल्यू स्टील, इसमें भी भाई मैं इन्वेस्टेड था, मैंने आप लोगों को बताया था टाटा स्टील और जे एस डब्ल्यू स्टील में से मैं जे एस डब्ल्यू स्टील में अपना पूरा मनी डाल रहा हूँ। आठ परसेंट का रिटर्न मिला है, एट परसेंट का रिटर्न, बहुत ही अच्छी बात है, ठीक है। मैंने आप लोगों को बताया था फोर सिक्सटी एट पर और अभी चल रहा है फाइव ज़ीरो एट पर, ठीक है। तो ये रिटर्न अपन को मिल गया है। अगला कोल इंडिया और ओ एन जी सी, इन दोनों ने थोड़ा थोड़ा नेगेटिव परफॉर्म किया है, होल्ड करके रखो, अच्छी बाइंग, अच्छी अपॉर्चुनिटी आई है, तो भाई don't worry about it.
पर यार एक बात ध्यान रखो, जो स्टॉक मैं आप लोगों को बोल रहा हूँ होल्ड करने के लिए, इसलिए नहीं बोल रहा हूँ कि भाई कभी ना कभी तो ऊपर जाएगा। भाई मुझे पता है कि इसमें कब क्विट करना चाहिए कब नहीं, पर अगर रिटर्न मिलेगा तो कितना ज़्यादा रिटर्न मिलेगा वो सब मुझे पता है पोटेंशियल, इसलिए मैं आप लोगों को बोल रहा हूँ, ठीक है। अगले पे चलते हैं, टाइटन। टाइटन में आई है अच्छी खासी बाइंग। आप बहुत लॉन्ग टर्म है ना, वेरी लॉन्ग टर्म के लिए अगर हो तो टाइटन, टाइटन में ज़रूर ज़रूर इन्वेस्ट करो, अच्छा खासा रिटर्न आपको देखने को मिलेगा। अगला स्टॉक है आईसीआईसीआई बैंक, इस पर मैं वापस आऊँगा लौट करके पूरा वीडियो के एंड में, ठीक है। तो भाई वीडियो के एंड तक ज़रूर देखना है ना, कौन सा स्टॉक मैं पर्टिकुलरली लेने वाला हूँ वो भी मैं आप लोगों को बताऊँगा। एच ए सी एल टेक आप चाहो तो ले सकते हो, बहुत अच्छे रिटर्न ये देने के चांसेस हैं इस महीने और आने वाले टाइम में, आने वाले कुछ, अ, एक से दो मंथ में, ठीक है, बहुत अच्छे रिटर्न देखने को मिलेंगे एच सी एल टेक में, ऐसा मेरा मानना है। ऑलराइट, देखो यार ये पूरा मेरा एनालिसिस है, तो आप चाहो तो इसको ले सकते हो, चाहो तो छोड़ सकते हो। M N M, M N M में स्टॉप लॉस लगा देना सेवन एट्टी का, अगर आप ले रहे हो तो बाइंग अच्छी है सेवन एट्टी का, लेकिन stop loss, stop loss is very important in life. Maruti, Maruti में भी आया है, इंट्राडे का एक ट्रेड है, वो मैं आपको वीडियो के एंड में बता दूंगा, अगर आप चाहो तो, नहीं तो मैं इसको इंस्टाग्राम पे अलग से पोस्ट कर दूंगा, ठीक है, तो इंस्टाग्राम पे आप चाहो तो देख लेना। ऑलराइट, उसके बाद अगला है Bajaj auto. Bajaj auto again अच्छी बाइंग है, पर इसका ऑलरेडी स्टॉक प्राइस में थोड़ा सा अंतर पड़ता है, तो आप चाहो तो ले सकते हो। ऑलराइट, और यू कैन यू लीव. अगर आपके एपेटाइट में है तो आप जरूर लो। अडानी पोर्ट, अडानी पोर्ट में सिक्स फिफ्टी फोर का लेवल है जो आपको नज़र रखनी चाहिए एंड ज़रूर ज़रूर इसमें लेना चाहिए, ठीक है। मैंने आपको ऑलरेडी बताया हूँ कि स्टॉक बहुत ज़्यादा ऊपर है, तो स्टिल आप इसमें एक बाइंग है, लेकिन लेवल आपको बता दिया सिक्स फिफ्टी फोर, ठीक है। इसके अराउंड आपको घूमना नहीं है, इसके अलावा कहीं और जाना नहीं है। S B I life, S B I life अगले एक से दो मंथ में अच्छे रिटर्न देने के बहुत बहुत चांस रखता है, पोटेंशियल रखता है, ठीक है। तो आप चाहो तो बिल्कुल ले सकते हो, एस बी आई लाइफ में ज़रूर ज़रूर ले सकते हो। अगले पे चलते हैं I T C. I T C के बारे में मैंने आप लोगों को बताया क्या कि इस महीने इसने दिया था कितना, तीन परसेंट का अच्छा रिटर्न दिया था, ठीक है। तो I T C ने ऑलरेडी तीन परसेंट का रिटर्न दे चुका है, मार्च में मैंने आप लोगों को बताया था। तो अप्रैल के महीने में भी मेरे को एक्सपेक्टेशन है कि I T C अच्छा रिटर्न देने वाला है। इन्फोसिस, इन्फोसिस जितने भी, अ, टेक्नोलॉजी वाले हैं तो भाई I T के स्टॉक्स भी अच्छा रिटर्न देने के बहुत अच्छे पोटेंशियल रखते हैं, उनमें से इन्फोसिस में मैं इन्वेस्ट कर सकता हूँ, ठीक है। रिलायंस, रिलायंस में अगेन अच्छा स्टॉक है, अच्छी बाइंग है, प्राइस से आपको घबराना नहीं है। रिलायंस के बहुत अच्छे पोटेंशियल है आगे वाले, आने वाले टाइम के लिए। रिलायंस यार मतलब ईंट की दीवार है, उसको नहीं तोड़ सकता कोई, ठीक है।
Tech Mahindra, Tech M, Tech M चाहो तो ले सकते हो वन से दो महीने के लिए, एक से दो मंथ के लिए ज़रूर ज़रूर चाहो तो ले सकते हो। स्टॉप लॉस लगा देना, स्टॉप लॉस पे स्ट्रिक्ट रहना 900 के। All right, Tata Motors, Tata Motors, Tata Motors एक अच्छी बाइंग है, ठीक है, ऑलरेडी जानते हो यार टाटा मोटर्स की क्या तारीफ करूँ, उतनी कम है। बजाज फिन्स, तो भाई स्टॉप लॉस इसमें भी ज़रूरी है, तो अगर आपके एपेटाइट में है ये स्टॉक तो ज़रूर ज़रूर ले सकते हो। मैं नहीं ले रहा पर्टिकुलरली 8950 को, लेकिन स्टॉप लॉस बहुत इंपॉर्टेंट है, पर्टिकुलर मेरे खुद का एनालिसिस है, तो आप चाहो तो ले सकते हो, चाहो तो छोड़ सकते हो। आई ओ सी, आई ओ सी में 90 का स्टॉप लॉस ज़रूर लगा देना अगर आप चाहो तो ले सकते हो, पर stop loss is very important. All right, Bajaj finance का एक इसमें स्टॉक है जो कि मैंने यहाँ पर नहीं लिखा है, ठीक है, आप चाहो तो उसको ले सकते हो, पर स्टॉप लॉस उसका होगा 5095 का, ठीक है, तो 5095 के स्टॉप लॉस के साथ चाहो तो ले सकते हो। पर्टिकुलर मैं यार इतने हैवी स्टॉक्स में नहीं लेता हूँ, क्यों? क्योंकि कम स्टॉक में ज़्यादा पोटेंशियल मेरे को दिखता है, ठीक है, ज़्यादा पोटेंशियल मैं इसमें देख पाता हूँ। ऑल राइट, और क्योंकि ये अगर मैं स्टॉक लेना चाहूँगा तो मैं ऑलरेडी यार, अ, 10 से 20 इससे ज़्यादा मैं स्टॉक ये वाले ले ही नहीं पाऊँगा, ठीक है। छोटे स्टॉक अगर मैं उतने से ज़्यादा लूँगा तो वही रिटर्न्स मैं वहाँ भी कमा लूँगा। देखो रिटर्न मैंने आपको बताया परसेंटेज में होता है, है ना, रिटर्न परसेंटेज में होता है हमेशा, कितना परसेंटेज रिटर्न दे रहा है वो डिपेंड करता है। तो अगर आपके एपिटाइट में है बजाज फाइनेंस तो ज़रूर आपको लेना चाहिए। एस बी आई एन और पी एन बी ये दो स्टॉक है जो मैं एंड के लिए छोड़ रहा हूँ, अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी इनमें भी है। Sun Pharma, Sun Pharma stop loss इसका होना चाहिए कितना, 550 का, 550 का, ठीक है। मैंने आपको बताया पिछले वीडियो में क्या 1% का ही रिटर्न ऑलरेडी दे चुका है, पिछले वीडियो में बोला था, एंड अभी इसमें और पोटेंशियल बाकी है, पर स्टॉप लॉस पे स्ट्रिक्ट रहना 550 के। ऑल राइट, अगले पे चलते हैं एक्सिस बैंक। एक्सिस बैंक का स्टॉप लॉस लगेगा 680 पे, 680 स्टॉप लॉस लगा देना, और आप चाहो तो बाइंग कर सकते हो। O N G C, O N G C और कोल इंडिया के बारे में मैंने आप लोगों को बोला, ठीक है, बाय करना 106 प्लस पे, स्टॉप लॉस इसका होना चाहिए 100 पे। ऑल राइट, अभी अगर बाइंग कर रहे हो तब। All right, doctor Reddy, doctor Reddy कुछ महीनों के लिए आप चाहो तो इसमें ले सकते हो, कुछ महीनों के लिए, ठीक है, मंथ्स, मंथ्स, ठीक है, तो कुछ महीनों के लिए चाहो तो डॉक्टर रेड्डी में बाइंग कर सकते हो। ऑल राइट, उसके अलावा N T P C, N T P C ने अभी कुछ ख़राब रिटर्न्स दिए हैं, बट 109 का जो लेवल है ये पर्टिकुलरली देखने को बनता है, इसके बारे में अभी थोड़ी देर में और बताने वाला हूँ। उसके अलावा लास्ट में बताता हूँ एच डी एफ सी का स्टॉप लॉस लेकिन होना चाहिए 2425 पर, 2425 पर स्टॉप लॉस स्ट्रिक्ट रहना अगर आप उसमें बाइंग कर रहे हो तो। ऑल राइट, अब मैं कुछ बताता हूँ स्टॉक्स जो मैंने छोड़ दिए थे। तो यहाँ मैं दोस्तों बता रहा हूँ एन टी पी सी के स्टॉक के बारे में जो कि मैंने अभी अभी जस्ट लीव किया था। इसको मैंने आपको बोला है 109 का लेवल, ठीक है, 109 के अगर आपको ऊपर मिलता है तो इसमें बाइंग धड़ाधड़ कर सकते हो। Stop loss should be 102।
इसके अलावा मैं आपको बता दूं S B I N, P N B और एक स्टॉक मैंने और कहा था क्या, जो कि था I C I C I bank. Starting में ही बताया था मैंने नाम, पर्टिकुलरली कहाँ गया ये रहा, या I C I C I bank और एस बी आई एन और पी एन बी, ठीक है। इन तीनों स्टॉक्स में मैंने इन्वेस्ट किया है, ठीक है, पी एन बी और एस बी आई एन, इन तीनों बैंकिंग स्टॉक्स में मैंने इन्वेस्ट किया हुआ है आने वाले कुछ टाइम के लिए, ठीक है। मुझे इन तीनों स्टॉक्स से काफ़ी ज़्यादा उम्मीद है, तो मोस्ट प्रोबेबली देखने को मिल सकती है। देखने को मिले तो भाई बहुत अच्छी बात है, नहीं मिले कोई बात नहीं, बट स्टॉप लॉस पे स्ट्रिक्ट रहना। अगर कब एग्जिट करना है इनको वो चीज़ मैं बताऊंगा, ऑल राइट। वो चीज़ अभी तक मैंने भी डिसाइड नहीं किया, वो चीज़ डिपेंड करती है चार्ट किस तरीके का पैटर्न बनाएगा। बट स्टिल अगर कब होता है, कुछ होता है तो मेरा pre defined stop loss ready है, वहाँ पर मैं क्विट कर जाऊँगा। कब होने वाला है वो चीज़ मैं आप लोगों को बता दूंगा, बट स्टिल इन तीनों में मेरे को अपॉर्चुनिटी दिखी तो मैंने आप लोगों को बता दी। आप चाहो तो ले सकते हो, चाहो तो छोड़ सकते हो, आपकी मर्जी है। पर्टिकुलरली ये पूरा मेरा खुद का एनालिसिस है, तो आप चाहो तो ले। ऑलराइट दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कर देना। एंड अगर आप हमारे साथ Demat Account खोलते हो, हमारी लिंक से Demat Account खोलते हो, हमारी तरफ से Intraday Trading आपको फ्री ऑफ कॉस्ट सीखने को मिल सकती है। हाँ भाई, हमारी लिंक से खोलने के बाद मेरे को इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम पे, ठीक है, या फिर, अ, मेल पर कहीं पर भी बता देना। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, आप कहीं पर भी जाकर देख सकते हो। फेसबुक पे भी कर सकते हो यार आप, लेकिन आपको बताना तो पड़ेगा ना, ताकि मैं आप लोगों को बेनिफिट दे पाऊँ। ऑलराइट दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। अपन मिलेंगे अपने अगले वीडियो में। वीडियो ऑलरेडी मैंने आपको पाँच का था दस हो गया, सॉरी। Thanks for watching. अपन मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।